नमस्कार, गुड मॉर्निंग। prakhar gs के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग Perfection I A S Patna द्वारा चलाए जा रहे सत्रहवीं bpsc प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए test series के टेस्ट नंबर नौ का डिस्कशन करेंगे। यह test series नौ जो है current affairs से संबंधित है। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, उद्योग विभाग ने बिहार में बाजार से जुड़े दृष्टिकोण के आधार पर एक प्रमुख बैग क्लस्टर स्थापित किया है। इसे C M M S M E cluster योजना के तहत स्थापित किया गया है, जिसका लक्ष्य प्रति माह छः लाख चालीस हजार बैग बनाना है। निम्नलिखित में से किस जिले में उपयुक्त विकास हुआ है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए मुजफ्फरपुर जिला में, ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध समाज सुधारक बिंदेश्वर पाठक का हाल ही में अस्सी वर्ष की आयु में निधन हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु उनसे संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा Sulabh international social service organisation के संस्थापक रहे हैं बिंदेश्वर पाठक, सही है। देश में लगभग अस्सी हजार सार्वजनिक शौचालय इनके द्वारा बनाए गए, सही है। दो हज़ार सोलह में इन्हें गांधी शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुमंजिला बहुमंजिला आवास योजना आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू का एक हिस्सा है। इसका उद्देश्य बिहार राज्य आवास बोर्ड द्वारा बहुमंजिला इमारत का निर्माण करना है। निम्नलिखित में से कौन सा सही लाभार्थी है? तो इसका सही लाभार्थी हो जाएगा अतिक्रमण विरोधी अभियान से विस्थापित अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियां, ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूविजन भूविजन एक स्वचालित प्रणाली है जिसे भारत में कृषि क्षेत्र में परिवर्तनकारी बदलाव लाने के लिए लॉन्च किए गए हैं। भूविजन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह एक आई ओ टी स्व स्व स्वाधारित स्वचालित ड्रोन तकनीक है, गलत है। I C S R I I R R भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद व भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान और कृषि तंत्र द्वारा विकसित किया गया है, इसे सही है। यह एक पोर्टेबल डिवाइस है जिसे कहीं भी ले जाया जा सकता है और कोई भी इसे संचालित कर सकता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल दो और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचियों का मिलान करें। एक जिला एक उत्पाद, एक जिला एक उत्पाद संबंधित है भारत की विविध शिल्प विरासत को प्रदर्शन करने के लिए। भूविजन भूविजन संबंधित है आई ओ टी आधारित स्वचालित मृदा परीक्षण से। लाखपति दीदी संबंधित है कौशल विकास प्रशिक्षण से, और भारत एन सी पी संबंधित है वाहनों की सुरक्षा और गुणवत्ता को सुधार से संबंधित। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत विकल्प का पहचान करें। भारत फार्मास्यूटिकल उत्पादन में मात्रा के हिसाब से तीसरे स्थान पर तथा मूल्य के हिसाब से चौदहवें स्थान पर है, सही है। भारत जेनेरिक दवाओं का सबसे बड़ा प्रदाता है जिसकी वैश्विक आपूर्ति में मात्रा के हिसाब से बीस प्रतिशत हिस्सेदारी है, सही है। विश्व के लगभग साठ प्रतिशत टीके भारत भारत से आते हैं, सही है। बांग्लादेश से सस्ते सक्रिय फार्मास्यूटिकल वस्तुओं की उपलब्धता के कारण फार्मास्यूटिकल उद्योग आयात पर बहुत अधिक निर्भर करता है, गलत है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और गलत विकल्प को चिन्हित कीजिए। अनमेष उत्सव एशिया का सबसे बड़ा साहित्यिक सम्मेलन है, सही। सा एशिया की सबसे अधिक ऊंचाई पर आयोजित भूमि कला प्रदर्शनी है, सही। बिहार का मरचा चावल दो हज़ार तेईस में जी I tag इसे मिला था, सही। सोनपुर पशु मेला विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर में आयोजित होता है, गलत है। यह विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर में आयोजित होता है, गलत है, इसलिए सही विकल्प हो जाएगा option number D. Next question है, केरल विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर केरलम करने का प्रस्ताव पारित किया है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपयुक्त प्रावधान से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने मातंगनी हाजरा और कनकलता बरुआ को श्रद्धांजलि अर्पित की। ये दोनों निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित हैं? ये दोनों स्वतंत्रता सेनानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूटिलिटी मॉल, एक जिला एक उत्पाद, जी आई उत्पाद, हस्तशिल्प उत्पाद और अन्य स्थानीय उत्पादों के प्रचार और बिक्री के लिए वन स्टॉप मार्केट प्लेस है। भारत का पहला यूनिटी मॉल निम्नलिखित में से किस स्थान पर बनाया गया है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, उज्जैन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी आई या भौगोलिक संकेत एक नाम या चिन्ह है जो कुछ उत्पादों को दिया जाता है जो किसी क्षेत्र, शहर या देश जैसे विशिष्ट भौगोलिक स्थान या उत्पत्ति से संबंधित होते हैं। भौगोलिक संकेत उत्पादों और संबंधित राज्यों के संबंध में निम्नलिखित जोड़ों पर विचार करें। नाथद्वार पिछुआई यह संबंधित है राजस्थान से, सही है। मुस्क बुद्धिजी चावल और चिकारी लकड़ी शिल्प गोवा संबंध गोवा से संबंधित है, सही। सात सिरांचो भेड़ो कश्मीर से संबंधित है और मरचा चावल बिहार से संबंधित है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी चारों सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत विकल्प की पहचान करें। गलत उत्तर चुनना है तो भारत के पहले थ्री डी मुद्रित डाकघर का हाल ही में बेंगलुरु में उद्घाटन किया गया, सही है। भारत की पहली रात्रि स्ट्रीट रेसिंग चेन्नई तमिलनाडु में स्थापित की जाएगी, सही है। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा, सही है।
भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन संबंधित उद्योग गुजरात में स्थापित किया जाएगा, गलत है, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, गड्ढा ब्राह्मण, कोली, पंडारी जनजाति और पहाड़ी जातीय समूह चार समुदाय हैं जिन्हें अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल किया जाना है। वे निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित हैं? सही उत्तर option number D, Jammu Kashmir राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रयान परियोजना निम्नलिखित समुद्रयान परियोजना से संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। समुद्रयान पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा भेजा जाने वाला भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन है। यह तीन सदस्यीय टीम इसमें जाएगी, सही है। पनडुब्बी के माध्यम से आठ हज़ार मीटर की गहराई में भेजा जाना है। ये आठ हज़ार नहीं बल्कि छह हज़ार मीटर की गहराई में भेजा जाना है, इसलिए सही कथन ऑप्शन नंबर एक, केवल एक सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमो एक सौ आठ एक महत्वपूर्ण वैज्ञानिक उपलब्धि है क्योंकि यह अपनी तरह का पहला और अनुवांशिक अनुसंधान में एक सफलता है जो न केवल C S I R N B R N B R I की उन्नत क्षमताओं को उजागर करता है बल्कि पौधों की जैव विविधता के अध्ययन और संरक्षण के लिए नए रास्ते खोलता है। नमो एक सौ आठ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नमो एक सौ आठ पंखुड़ियों वाला कमल का एक उन्नत प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धार्मिक तीर्थ यात्रा में क्षेत्रीय संबंधों को बढ़ावा देने और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देने की क्षमता है। वर्ष का धार्मिक पर्यटन गंतव्य पुरस्कार किसे दिया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, बिहार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स विश्व के पांच सबसे बड़े विकासशील देशों को एक साथ लाता है। वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का लगभग चौबीस प्रतिशत और वैश्विक व्यापार का लगभग सोलह प्रतिशत प्रतिनिधित्व करता है। ब्रिक्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ब्रिक्स विश्व की अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्थाओं के समूह का संक्षिप्त नाम है, अर्थात ब्राजील, रूस, भारत, कनाडा और दक्षिण अफ्रीका। गलत है। फोर्टोलेजा घोषणा पत्र ब्रिक्स राष्ट्रों से संबंधित है, सही है। तेरहवीं ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बैठक दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित हुई थी, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो और तीन सही। मचैल माता मंदिर देवी दुर्गा की एक मंदिर है। तीर्थ स्थल मचैल माता यात्रा का आध्यात्मिक और सांस्कृतिक महत्व बहुत अधिक है और यह देश भर के भक्तों के लिए तीर्थ तीर्थ यात्रा का एक प्रिय स्थल है। यह वार्षिक तीर्थ यात्रा निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में आयोजित की जाती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय छात्र विदेशों में उच्च शिक्षा के सबसे बड़े उपभोक्ताओं में से एक हैं।
किस देश ने हाल ही में दो हज़ार तीस तक तीस हजार भारतीय छात्रों के प्रवेश देने का लक्ष्य रखा है? सही उत्तर option number C France. Bharat का सबसे बड़ा परीक्षा केंद्र बापू परीक्षा परिसर एक समय में सोलह हज़ार छह सौ अभ्यर्थियों की क्षमता वाला परिसर बन गया है। निम्नलिखित में से यह किस राज्य में शुरू किया गया है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए बिहार राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने एक अन्य देश के साथ मिलकर बारबाडोस नट के बीजों के बायोडीजल के उत्पादन को बेहतर बनाने की विधि विकसित की है। निम्नलिखित में से कौन सा साझेदार देश है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हाल में जरूरत जरूरतमंदों और पात्र लोगों तक सरकारी योजनाओं और सेवाओं का लाभ पहुंचाने के लिए मुख्यमंत्री कमांड सेंटर का उद्घाटन किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस राज्य सरकार ने दो हज़ार सत्तर तक नेट जीरो लक्ष्य हासिल करने के लिए एक विजन दस्तावेज जारी किया है। इसी राज्य ने अबुआ आवास योजना की घोषणा भी की है। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो यह संबंधित है ऑप्शन नंबर बी झारखंड राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर अभिकथन और कारण के रूप में विचार करें। अभिकथन है, अर्थ ओवरशूट दिवस को तीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तर को मान्यता दी गई थी और दो हज़ार अठारह में यह अपनी सबसे प्रारंभिक तिथि पच्चीस जुलाई तक पहुंच गया। सही है। मान्यता प्रकृति के नवीनीकरण संसाधनों को आधे वर्ष में ही समाप्त कर रही है, जिससे शेष समय के लिए हम पारिस्थितिकी घाटे में रह रहे हैं। सही है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, कथन ए और कारण आर दोनों सत्य है। कारण आर कथन ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिकोको पामोजा पहल एक छोटे पैमाने की कार्बन ऑफसेट सुविधा है जिसका उद्देश्य संरक्षण गतिविधियों, जागरूकता निर्माण और कार्बन क्रेडिट की बिक्री को बढ़ावा देना है। यह पहल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है मैंग्रोव भूमि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचियों पर विचार करें और इनका सही सुमेलन करना है। एरिसा, एरिसा संबंधित है नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट से। H L D six, H L D six से संबंधित है नई मानव वंशावली से। जुजुड़वे, जुजुड़वे संबंधित है प्रसवोत्तर गोली से। फुजीवारा, फुजीवारा संबंधित है चक्रवाती घटना है और फुकुशिमा परमाणु ऊर्जा संयंत्र से संबंधित है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और गलत विकल्प को चिन्हित कीजिए। गलत विकल्प का चयन करना है तो विश्व का सबसे बड़ा पवन टरबाइन चीन द्वारा स्थापित किया गया है। सही है। लूनर कोडेक्स कार्यक्रम का उद्देश्य चंद्रमा पर डिजिटल कला का संग्रहण भेजना है। सही है। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य बनने के विचार के खिलाफ विरोधी देशों का संगठन है। गलत है, इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी होगा, जबकि विस्टा एयर इंडिया का नया लोगो है। सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें।
फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का विजेता, फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का विजेता इंग्लैंड, गलत है, इंग्लैंड नहीं बल्कि स्पेन ने जीता था। फीडे विश्व कप विजेता मैगलन कार्लोस, सही है। एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी दो हज़ार तेईस जापान, गलत, ये हॉकी चैंपियनशिप है, जापान ने नहीं बल्कि यह भारत ने जीता था। ए सी सी पुरुष इमर्जिंग टीम एशिया कप दो हज़ार तेईस की विजेता टीम पाकिस्तान ए, सही है, इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी दो सुमेलन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरमनप्रीत कौर को बांग्लादेश के खिलाफ संबंधित खेल की आचार संहिता के उल्लंघन के कारण दो मैचों के लिए निलंबित कर दिया गया था। हरमनप्रीत कौर निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो वे संबंधित है क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत में निर्दिष्ट किए गए थे और ये भौतिकी, रसायन विज्ञान, शरीर विज्ञान और चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में दिए जाते हैं। दो हज़ार तेईस के नोबेल पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। दो हज़ार तेईस का फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार Moungi G Bawendi, Louis E Brooks और एलेक्सी are किमेनो, गलत है, क्योंकि फिजियोलॉजी या मेडिसिन में जो नोबेल पुरस्कार था दो हज़ार तेईस का, यह पुरस्कार दिया गया था कैटानिल कारिको और ड्रू बेसमैन को, इसलिए ऑप्शन नंबर ए गलत। दो हज़ार तेईस के भौतिकी का पुरस्कार पियरे एगोस्टिनी, फोरेंक क्राउन और एनी एल हुइजियर को, सही है। दो हज़ार तेईस का रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार, रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार दिया गया था Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी आई एकिमोव को। और चौथा नोबेल शांति पुरस्कार मिला है नरगिस नरगिस मुहम्मदी को, ऑप्शन नंबर चार सही। इसलिए उपयुक्त में से कितने युग्म सही सुमेलित हैं? तो दो दो युग्म सही सुमेलित हैं, ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल दो हज़ार तेईस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत ने इस खेल में कुल एक सौ सात पदक जीते थे, सही है। इसमें एथलेटिक्स सबसे अधिक पदक दिलाने वाला खेल रहा था, सही है। एशियाई खेल दो हज़ार तेईस में दो खेलों की शुरुआत हुई थी, ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांसिंग, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीनों कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार सरकार ने पुनौरा धाम मंदिर को विकसित करने की मंजूरी दी है। परियोजना के लिए स्वीकृत राशि बहत्तर दशमलव चार सात करोड़ रुपया है। निम्नलिखित में से किस जिला में उपयुक्त विकास कार्य होने जा रहा है? तो पुनौरा धाम मंदिर है सीतामढ़ी जिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार सरकार द्वारा दो हज़ार सोलह में मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना शुरू की गई थी, जिसके तहत अधिकतम दो वर्ष के लिए एक हज़ार प्रति माह आवंटित किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन इसके सही लाभार्थी हैं? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, बेरोजगार युवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना के पाटलिपुत्रा निवासी सायस कपूर को टाइम मैगजीन के शीर्ष सौ लोगों की सूची में शामिल किया गया है। उन्हें यह सम्मान निम्नलिखित में से किस कार्य के लिए मिला है?
तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी कृत्रिम बुद्धिमत्ता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है जो माध्यमिक और तृतीयक देखभाल अस्पताल में भर्ती के लिए प्रतिवर्ष प्रति परिवार पाँच लाख रुपये तक का कवरेज प्रदान करता है। इसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इस योजना के अंतर्गत लाभार्थी को देश भर में किसी भी सार्वजनिक या निजी पैनलबद्ध अस्पताल से कैशलेस लाभ लेने की अनुमति है। सही है। प्रीमियम भुगतान में होने वाले व्यय को केंद्र और राज्य सरकारों के बीच निर्दिष्ट अनुपात में साझा किया जाता है। सही है। नीति आयोग ने हाल ही में आरोग्य आयुष्मान भारत योजना के पाँच वर्ष और आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में मंथन का आयोजन किया है। गलत है, क्योंकि यह जो आयोजन हुआ था यह स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा किया गया था, इसलिए उपयुक्त में से कौन से कथन सही हैं? तो ऑप्शन नंबर सी एक और दो कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचियों का मिलान करें। गुजरात घोषणा पत्र, गुजरात घोषणा पत्र संबंधित है स्वास्थ्य से। ई मुलाकात, ई मुलाकात संबंधित है कैदी से। इंद्रजाल संबंधित है ड्रोन रोधी प्रणाली से और न्यूरालिंक संबंधित है डिवाइस सर्जिकल प्रविष्टि से। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, बीसवीं सदी के अंत में भारत ने तकनीकी क्रांति देखी जिसमें कई स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन गए। यूनिकॉर्न के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यूनिकॉर्न कोई भी निजी स्वामित्व वाली कंपनी होती है जिसका बाजार पूंजीकरण एक मिलियन डॉलर से अधिक होता है। गलत है। जब यूनिकॉर्न की संख्या की बात आती है तो भारत अमेरिका और चीन के बाद तीसरे स्थान पर आता है। सही है। जेप्टो दो हज़ार तेईस का पहला यूनिकॉर्न बना था। सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल दो और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व ने पुस्तक Fire on the Ganges Life Among the Dead in Banaras लिखी है? सही उत्तर हो जाएगा option number B Radhika Iyengar ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पहला राज्य है जिसने प्रतिकूल मौसम के कारण फसल खराब होने की स्थिति में अपने किसानों को राहत प्रदान करने के लिए अपनी फसल बीमा योजना शुरू की है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए बिहार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने इक्कीस बहादुर सिख योद्धाओं की शहादत को सम्मान देने के लिए सितंबर दो हज़ार तेईस में फिरोजपुर में एक स्मारक की आधारशिला रखी। इन इन योद्धाओं ने निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई लड़ी थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी सारागढ़ी की लड़ाई लड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओंकारेश्वर में एम पी के सी एम शिवराज सिंह चौहान आदि ने शंकराचार्य की एक सौ आठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। आदि शंकराचार्य ने भारत के चार कोनों पर चार मठ स्थापित किए थे। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही की पहचान करें। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, ये चार मठ उत्तराखंड, उड़ीसा, कर्नाटक और गुजरात में स्थापित किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूची एक को सूची दो से मिलान करें। आर माधवन आर माधवन भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष हैं। Shefali B Raman Shefali B Raman P I B की प्रधान महानिदेशक हैं। प्रकाश श्रीवास्तव राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के नए अध्यक्ष हैं। और ईगा ईगा स्वियाटेक ये इन्फोसिस ग्लोबल की ब्रांड एम्बेसडर हैं। तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, ग्रीन हाइड्रोजन नवीकरणीय बिजली का उपयोग करके पानी के इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा उत्पादित हाइड्रोजन है। किस आई I T ने हरित हाइड्रोजन उत्पादन को अधिक कुशल, लागत प्रभावी और स्केलेबल बनाने की दिशा में तकनीकी प्रगति को आगे बढ़ाने के लिए एच एस बी सी से हाथ मिलाया है? सही उत्तर हो जाएगा option number A, I I T Bombay. Next question है, आत्मसम्मान विवाह कानून ब्राह्मणवादी रीति रिवाजों, जातिगत सजातीय विवाह, धार्मिक प्रतिबंधों और लिंग मानदंडों की अवहेलना करता है। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वोच्च न्यायालय ने वकीलों को अपनी व्यक्तिगत क्षमता में आत्मसम्मान विवाह कराने की अनुमति दी है? सही उत्तर option number C, Tamil Nadu. Next question है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत सितंबर दो हज़ार तेईस में चौथे भारत स्मार्ट सिटी पुरस्कार प्रतियोगिता दो हज़ार बाईस का आयोजन किया गया। इसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इंदौर को राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, सही है। चंडीगढ़ को केंद्रशासित प्रदेश और शासन श्रेणी के अंतर्गत यह पुरस्कार दिया गया है, सही है। स्मार्ट वाटर श्रेणी में राजकोट को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, गलत। इसमें इंदौर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। इसलिए उपयुक्त में से कौन सा कथन गलत है? तो कथन तीन गलत है, ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के दो किसान समूहों को सितंबर दो हज़ार तेईस में नई दिल्ली में किसान अधिकारों पर प्रथम वैश्विक संगोष्ठी में दस दस लाख पुरस्कार प्राप्त पुरस्कार दिया गया। दोनों समूह निम्नलिखित में से किस कृषि उत्पाद से संबंधित हैं? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, लीची और कतरनी चावल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन अर्थात डी आर डी ओ भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन एक प्रमुख एजेंसी है जिसका कार्य सैन्य अनुसंधान और विकास करना है। डी आर डी ओ की भूमिका की समीक्षा और उसे पुनः परिभाषित करने के लिए गठित नौ सदस्यीय समिति के अध्यक्ष निम्न में से कौन है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक, के विजय राघवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्रपति शिवाजी महाराज एक भारतीय शासक और भोसले राजवंश के सदस्य थे। उन्होंने बीजापुर की गिरती हुई आदिल शाही सल्तनत से अपना स्वतंत्र राज्य बनाया था। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश में शिवाजी की प्रतिमा का अनावरण किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, मॉरिशस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मारक टिकट एक डाक टिकट होता है जिसे अक्सर किसी स्थान, घटना, व्यक्ति या वस्तु के सम्मान में जारी किया जाता है। हाल ही में हमारे माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दादी प्रकाश मणि की याद में एक डाक टिकट जारी किया। वह निम्नलिखित में से किस संगठन से संबंधित हैं? तो दादी प्रकाश मणि संबंधित है ब्रह्म कुमारी संगठन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अड़तालीस अफ्रीकी देशों ने महाद्वीप में मानव गतिशीलता और जलवायु परिवर्तन से के संबंध को संबोधित करने के लिए प्रवासन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन पर एक घोषणा को अपनाने पर सहमति व्यक्त की है। उपयुक्त कथनों में से निम्नलिखित में से किस घोषणा को संबोधित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक, कंपाला घोषणा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय द्वारा पहला राष्ट्रीय किसान क्रेडिट कार्ड सम्मेलन निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, R twenty one matrix M, R T S S A S zero one और ई बीस सौ पच्चीस निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये सभी मलेरिया के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल जीवन हरियाली मिशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जल जीवन हरियाली मिशन का उद्देश्य नर्सरी बनाना, पेड़ों का सघन रोपण करना, वैकल्पिक फसल, ड्रिप सिंचाई, जैविक खेती आदि के उपयोग को बढ़ावा देना है। सही है। मिशन का लोगो है हमारी भूमि हमारा भविष्य। गलत है। मिशन का लोगो नहीं बल्कि मिशन का विषय है। मिशन का विषय है जल जीवन हरियाली तभी होगी समृद्धि। इसलिए उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो कथन नंबर ए सही है, इसलिए ऑप्शन ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के संबंध में निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार करें। कुल परियोजना लागत के पचास प्रतिशत के बराबर ब्याज मुक्त ऋण अधिकतम पाँच लाख रुपया। सही। स्वीकृत राशि का पचास प्रतिशत अनुदान या सब्सिडी अधिकतम पाँच लाख रुपया। सही। उपयुक्त में से कौन सा प्रावधान मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के दायरे में आता है? दोनों उस मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के दायरे में आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस का तात्पर्य सरकारी सेवाओं की दक्षता बढ़ाने के लिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकियों के उपयोग से है। उभरती प्रौद्योगिकियों के अनुप्रयोग के लिए किस योजना को ई गवर्नेंस दो हज़ार तेईस के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्वामित्व योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहलों और संबंधित राज्यों के संबंध में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। गर्भाशय गर्भाशय ग्रीवा कैंसर की रोकथाम के लिए टीकाकरण कार्यक्रम ये असम में शुरू किया गया था। गलत, असम नहीं बल्कि केरल में शुरू किया गया। भारत का पहला सौर छत साइकिलिंग ट्रैक हेल्थवे हैदराबाद, सही है। राज्य के पश्मीना शिल्प को जी I tag दिया गया जम्मू कश्मीर राज्य के, सही है। मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है, सही है। मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना केरल, केरल नहीं बल्कि यह असम में शुरू किया गया है। तो उपयुक्त में से किसने युग्म सही सुमेलित हैं? तो एक दो तीन युग्म सही सुमेलित हैं, ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी एम श्री स्कूलों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
P M school for rising India P M Shri schools का शुभारंभ सितंबर दो हज़ार बाईस में किया गया, सही है। इसका उद्देश्य जनजातीय समुदायों और ट्रांसजेंडरों के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है, गलत। यह योजना केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में क्रियान्वित की गई है, सही है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो कथन नंबर ए सही है और एक और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सफ़ेद छड़ी दिवस हर साल पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। यह दिन निम्नलिखित में से किस प्रावधान के महत्वों पर जोर देता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, विकलांग व्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक प्रश्न में दो कथन है, अर्थात कथन ए और कारण आर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को भीम संसद रथों को हरी झंडी इन्होंने दिखाई, सही है। बिहार जाति सर्वेक्षण में पाया गया है कि पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग राज्य की कुल आबादी का तिरसठ दशमलव तेरह प्रतिशत हिस्सा है, सही है। सही उत्तर चुनने के लिए निम्नलिखित कोड का उपयोग करें। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया स्किल दो हज़ार तेईस चौबीस एक कौशल विकास प्रतियोगिता है जिसका उद्देश्य व्यक्तियों के कौशल को बढ़ावा देना और बढ़ाना है। भारत ने विश्व कौशल दो हज़ार बाईस प्रतियोगिता में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राप्त किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व का अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार तेईस को चेन्नई में अंठानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्हें संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा आर्थिक पारिस्थितिकी के जनक के रूप में जाना जाता है। उन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार और उन्नीस सौ छियासी में अल्बर्ट आइंस्टीन विश्व विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उपयुक्त कथनों में से निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व को संबोधित किया गया है? तो सही उत्तर है option number A, M S Swaminathan. Next question है, पंजाब दो हज़ार चौबीस से पूसा चौवालीस धान किस्म की खेती पर प्रतिबंध लगाएगा। उपयुक्त निर्णय के लिए निम्नलिखित कथनों पर विचार उपयुक्त निम्नलिखित कथनों पर उचित कारण के रूप में विचार करें और गलत कथन को चिन्हित करें। तो यह एक लंबी अवधि वाली किस्म है जिसे पकने में लगभग एक सौ साठ दिन लगते हैं, सही है। इसमें सिंचाई के पाँच से छः अतिरिक्त चक्रों की आवश्यकता होती है जिसके कारण भूजल स्तर में गिरावट आती है, सही है। इसकी कटाई गेहूं की बुआई से ठीक पहले की जाती है जिसके कारण पराली जलाई जाती है, सही है। प्रति एकड़ लगभग पचास से साठ क्विंटल इसकी उपज होती है, गलत है। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह के तहत विशेष रूप से कमजोर जनजातीय वर्गों पी वी टी जी को आवास अधिकार दिए जाते हैं। बैगा जनजाति छत्तीसगढ़ में आवास अधिकार पाने वाली दूसरी पी वी टी जी बन गई है। निम्नलिखित में से कौन सी जनजातियां अधिकार पाने वाली पहली जनजाति बनी थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, कमर जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस को स्वच्छता ही सेवा अभियान के तत्वाधान में आयुष मंत्रालय द्वारा एक तारीख एक घंटा एक साथ मनाया गया है। स्वच्छता ही सेवा दो हज़ार तेईस का विषय क्या है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक, कचरा मुक्त भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चुनाव आयोग ने उम्मीदवारों और चुनाव प्रबंधन के लिए इन हाउस सॉफ्टवेयर तैयार किया है। यह रिटर्निंग अधिकारियों के लिए वोटों को डिजिटल बनाने के लिए एंड टू एंड एप्लीकेशन है। ऊपर बताए गए प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? सही उत्तर option number A, Encore. Next question है, यह परियोजना रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के अधिकार क्षेत्र में है। यह स्वदेशी लंबी दूरी के सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल एल आर सैम रक्षा प्रणाली है। इस प्रणाली में सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलों की तीन परतें शामिल होंगी, जिनमें से प्रत्येक को अलग अलग दूरी पर लक्ष्यों को निशाना बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। ऊपर निम्नलिखित में से किस विकास का उल्लेख किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक, Kusha, K U S H A, Kusha. Next question है, बिहार सरकार ने बिहार के लिए विशेष श्रेणी का दर्जा मांगने के लिए एक अलग प्रस्ताव पारित किया है। इसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प को चिन्हित करें। एम सी एस को पांचवें वित्त आयोग की सिफारिश पर उन्नीस सौ उनहत्तर में पेश किया गया था। सही है। एम सी एस एक वर्गीकरण है जो केंद्र द्वारा उन राज्यों के विकास में सहायता के लिए दिया जाता है जो भौगोलिक या सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े हुए राज्य हैं। सही है। उन्नीस सौ उनहत्तर में तीन राज्यों अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मेघालय को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया। गलत। उनहत्तर में उन्नीस सौ उनहत्तर में तीन राज्यों को तो विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, जिनमें शामिल थे जम्मू कश्मीर, असम और नागालैंड। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक और दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मित्र देशों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास से परिचालन की दृष्टि से रचनात्मक जुड़ाव होता है और हमारे सशस्त्र बलों के कौशल में वृद्धि होती है। मित्र शक्ति दो हज़ार तेईस भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, श्रीलंका के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुकूलन अंतराल रिपोर्ट जो दो हज़ार तेईस के लिए अनुकूल कार्यों की योजना, वित्त पोषण और कार्यान्वयन में प्रगति को देखती है, किसके द्वारा जारी की जाती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा यह जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लॉकचेन एक वितरित खाता प्रौद्योगिकी है जो बिचौलियों की आवश्यकता के बिना कई पक्षों के बीच लेन देन का सुरक्षित और पारदर्शी रिकॉर्ड बना रखने में सक्षम बनाती है। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा शुरू की गई ब्लॉकचेन आधारित परियोजना का नाम क्या है? सही उत्तर option number A, Falcon. Next question है, हाल ही में भारत ने उड़ीसा तट से प्रलय मिसाइल का सफल परीक्षण किया। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
इस मिसाइल को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा विकसित किया गया है। सही है। यह पाँच सौ से आठ सौ किलोमीटर की लंबी दूरी की हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। गलत। इसकी पोलोड क्षमता पाँच सौ से एक हज़ार किलोमीटर है, एक हज़ार किलोग्राम है। सही है। उपयुक्त कथनों में से कितने कथन सत्य हैं? तो दो कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमवार को मुंबई में एक सौ इकतालीसवें आई ओ सी सत्र में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा दो हज़ार अट्ठाईस के लॉस एंजल्स ओलंपिक में क्रिकेट के प्रवेश को औपचारिक रूप से औपचारिक रूप दिया गया। क्रिकेट आखिरी बार उन्नीस सौ के पेरिस ओलंपिक में केवल दो टीमों के साथ खेला गया था। निम्नलिखित में से वो दो टीमें कौन थीं? सही उत्तर option number A Great Britain और फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन नैनोफ्लोरेंट्स कार्बन परमाणुओं से बनी अनोखी नैनो संरचनाएं हैं। कार्बन नैनोफ्लोरेंट्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसे आई I T Delhi के शोधकर्ताओं ने बनाया है। गलत है। आई I T Delhi नहीं बल्कि बॉम्बे के शोधकर्ता ने बनाया है। यह हंड्रेड परसेंट क्षमता के साथ सूर्य की रोशनी को ऊष्मा में परिवर्तित कर सकता है। हंड्रेड परसेंट नहीं बल्कि सत्तासी परसेंट। यह अवरक्त दृश्य प्रकाश और पराबैंगनी सहित अनेक आवृत्तियों पर प्रकाश को अवशोषित कर सकता है। सही है। सही विकल्प चुनें तो केवल एक कथन सही है, ऑप्शन नंबर ए सही। Next question, UNESCO creative cities network की स्थापना दो हज़ार चार में उन शहरों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए की गई थी जिन्हें रचनात्मकता को टिकाऊ शहरी विकास के लिए एक रणनीतिक कारक के रूप में पहचाना है। ऊपर उल्लेखित संदर्भ के आधार पर निम्नलिखित पर विचार करें। कोझिकोड, कोझिकोड संगीत का शहर, गलत। महिला में सृजनात्मकता का शहर। ग्वालियर साहित्य की नगरी नहीं बल्कि संगीत की नगरी। जयपुर शिल्प और लोक कला से संबंधित, सही। बनारसी संगीत की नगरी, सही। हैदराबाद पाक कला से संबंधित, सही। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, कौन सा देश विश्व कॉफी सम्मेलन और एक्सपो दो हज़ार तेईस की मेजबानी करने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? सही उत्तर option number C Bharat. Next question है, हाल ही में खबरों में रहा मून स्पाइनर किस देश का चंद्र अन्वेषण चंद्रयान है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जापान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Time Higher Education World University Ranking दो हज़ार चौबीस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने इस रैंकिंग में सर्वोच्च स्थान हासिल किया है। गलत। एम I T ने इसमें सर्वोच्च स्थान हासिल किया है। इस रैंकिंग में भारत चौथा सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधित्व वाला देश है। सही है, इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी केवल दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की कैबिनेट ने सितंबर दो हज़ार तेईस में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओ बी सी का दर्जा देने को मंजूरी दे दी है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी झारखंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सितंबर दो हज़ार तेईस में U S open tennis tournament में पहली बार महिला एकल का खिताब जीत लिया है? सही उत्तर हो जाएगा option number C Coco Gauff ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें। डॉक्टर सूची एक में विजेता का नाम दिया गया है और सूची दो में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के विजेताओं अर्थात किस क्षेत्र में यह विजेता हुए हैं उनका नाम दिया गया है। तो डॉक्टर अश्विनी कुमार, डॉक्टर अश्विनी कुमार जीव विज्ञान के क्षेत्र में, डॉक्टर अक्कट्टू टी बीजू ये रसायन विज्ञान के क्षेत्र में, डॉक्टर दीप्ति रंजन साहू इंजीनियरिंग के क्षेत्र में और डॉक्टर नीरज केयाल गणित के क्षेत्र में। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, U S News and World Report की विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट दो हज़ार तेईस के अनुसार दुनिया का सर्वश्रेष्ठ देश कौन है? सही उत्तर option number B Switzerland. Ponzi scheme के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह एक प्रकार की निवेश धोखाधड़ी है जो निवेशकों को कम या बीजा जोखिम के उच्च रिटर्न का वादा करती है। सही है। इस प्रकार की योजनाएं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी के नियामक दायरे में आती हैं। गलत है। निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत है? तो कथन दो गलत है, ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह दिवस हर वर्ष सोलह सितंबर को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए जाने की याद में मनाया जाता है। सही है। विश्व ओजोन दिवस दो हज़ार तेईस का विषय है पृथ्वी पर जीवन की रक्षा में वैश्विक सहयोग। गलत है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो कथन एक सही है, ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पर्यटन मंत्रालय ने किस राज्य के विश्वनाथ घाट को वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव घोषित किया है? सही उत्तर option number B Assam. Next question है, हाल ही में भारत के प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन का निधन हो गया। उनके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वे भारत के हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं। सही है। उन्होंने M S Swaminathan research foundation की स्थापना की और उच्च उपज वाले चावल के बीज विकसित किए, जिससे भारत में हरित क्रांति आई। गलत है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो कथन नंबर एक सही है, ऑप्शन ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी एक घरेलू टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप है। सही है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दो हज़ार तेईस पहली बार छत्तीसगढ़ ने जीता था। गलत, छत्तीसगढ़ नहीं बल्कि पंजाब ने जीता था। उपयुक्त में से कौन सा कथन गलत है? तो कथन दो गलत है, ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक में भारत के प्रमुख अभियान का नाम दिया हुआ है और सूची दो में उस अभियान को चलाने के कारण का नाम दिया हुआ है। तो ऑपरेशन अजय, ऑपरेशन अजय चलाया गया था ईरान हमास संघर्ष के दौरान। ऑपरेशन कावेरी चला था सूडान गृह युद्ध के दौरान। ऑपरेशन दोस्तक चला था तुर्की सीरिया भूकंप के दौरान और ऑपरेशन गंगा रूस यूक्रेन रूस यूक्रेन संघर्ष के दौरान। तो नीचे दिए गए कोड के उत्तर से कोड से सही उत्तर चुनना है। सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से किस खेल को ओलंपिक गेम्स लॉस एंजल्स दो हज़ार अट्ठाईस में शामिल किया गया है? सही उत्तर क्रिकेट का T twenty, flag football, baseball और लैक्रोस। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो चारों कथन सही, ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार तेईस में एक सौ पच्चीस देशों में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी एक सौ ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की अठारहवीं अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र का हिस्सा है? तो संयुक्त राष्ट्र का हिस्सा है सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद, न्यास परिषद और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, भारतीय सेना की पहली वर्टिकल विंड टनल किस राज्य में स्थित स्पेशल फोर्सेस ट्रेनिंग स्कूल में स्थापित की गई है? सही उत्तर option number C Himachal Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर दो हज़ार तेईस में यूरोपीय संघ और भारत ने अपना पहला संयुक्त नौसैनिक अभ्यास कहाँ आयोजित किया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी गिनी की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क दो हज़ार तेईस की सूची में शामिल किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए ग्वालियर के ग्वालियर और कोझिकोड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल के लिए महिलाएं, महिलाओं के लिए जल किस मंत्रालय की एक पहल है? तो यह आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय की पहल है, ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नवंबर दो हज़ार तेईस में भारत के बारहवें मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में शपथ ली है? सही उत्तर option number D Hiralal Samariya. Next question है, निम्नलिखित में से कौन फिडे महिला ग्रैंड स्विस दो हज़ार तेईस का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय शतरंज खिलाड़ी बन गई है? सही उत्तर option number C Ramesh Babu Vaishali. Next question है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाला पहला बल्लेबाज बना था? सही उत्तर option number A Angel Mathew. Next question है, ग्लोबल टी बी रिपोर्ट दो हज़ार तेईस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी किया जाता है, सही है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में उपचार कवरेज में सुधार हुआ है और यह अनुमानित टी बी मामलों के अस्सी प्रतिशत तक पहुंच गया है, जो पिछले वर्ष की तुलना से उन्नीस प्रतिशत अधिक है, सही है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि सी टी बी टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
हाल ही में रूस इससे बाहर हो गया है, गलत, तो रूस इससे बाहर नहीं हुआ। इस संधि पर भारत द्वारा अभी तक हस्ताक्षर नहीं किए गए हैं, गलत, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, हाल ही में चर्चा में रही पीएम जनमन योजना किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है कमजोर जनजातीय समूहों के उदय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नवंबर दो हज़ार तेईस में दूसरे Voice of Global South Summit का नेतृत्व किया? सही उत्तर option number B Narendra Modi ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। हाल ही में इसकी तीसरी मंत्र मंत्री स्तरीय बैठक संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा आयोजित की गई, सही है। इसे वर्ष दो हज़ार बाईस में संयुक्त राज्य अमेरिका और हिंद प्रशांत क्षेत्र के अन्य साझेदार देशों द्वारा संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया था, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा, पता लगाना है कौन सा गलत है, तो कोई भी गलत नहीं है, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, हाल ही में चर्चित हूती विद्रोह किस देश से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी यमन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे चक्रवात मिचांग का नाम किस देश ने रखा है? तो यह नाम रखा है म्यांमार ने, ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने ओंकारेश्वर में आदि शंकराचार्य की एक सौ आठ फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया, इसका नाम क्या रखा गया है? इस स्टैचू का नाम रखा गया है एकता की प्रतिमा, ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर के निम्नलिखित में से किस ग, किस गीत को हाल ही में पश्चिम बंगाल राज्य का राज्य गीत घोषित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए बंगलार माटी बंगलार जोल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिशन गगनयान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। गगनयान परियोजना में कितने सदस्यों के दलों को कितने दिन के लिए कितने दिन के मिशन के लिए चार सौ किलोमीटर की कक्षा में प्रक्षेपित करके तथा उन्हें भारतीय समुद्री जल में उतारकर सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाकर मानव अंतरिक्ष उड़ान क्षमता का प्रदर्शन करने की परिकल्पना की गई है। इस संदर्भ में रिक्त स्थान भरें, तो रिक्त रिक्त स्थान पर भरा जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीन और तीन दोनों में। गगनयान परियोजना में तीन सदस्य दलों को तीन दिन के लिए अंतरिक्ष में ले जाने की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सरकार द्वारा पूरी तरह से वित्त पोषित दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। इसे निम्नलिखित में से किस वर्ष लागू किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी दो हज़ार अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु में हाल ही में कालेगनार मगलिर उड़ीमाई थोगई योजना शुरू की है। यह योजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यह संबंधित है महिलाओं की मूल आय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक के अगुम्बे वन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत कथन की पहचान करें। गलत कथन का पहचान करना है तो इसे दक्षिण भारत का चेरापूंजी कहा जाता है, सही है। यह कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान के निकट है, सही है। यह किंग कोबरा का विश्व का एकमात्र प्राकृतिक आवास है, सही है। यह मध्य पश्चिमी घाट में आठ सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, गलत है। तो सही उत्तर option number D. Next question है, हाल ही में ऑपरेशन पोलो की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। यह सितंबर दो हज़ार तेरह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को भारतीय सेना द्वारा शुरू की गई सैन्य अभ्यास का एक कोड का नाम है, जिसका उद्देश्य किस रियासत को नए स्वतंत्र भारत में एकीकृत करना था। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हैदराबाद को ऑपरेशन पोलो के तहत भारत में एकीकृत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता का विषय वसुधैव कुटुंबकम था। यह एक संस्कृत वाक्य है जो निम्नलिखित में से किस हिंदू ग्रंथ में पाया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, महाउपनिषद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस पर युवाओं के लिए मेरा युवा भारत मंच लॉन्च किया गया। राष्ट्रीय एकता दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है, सही है। इसे भारत सरकार द्वारा दो हज़ार चौदह में पेश किया गया था, सही है। यह दिवस एम एन राय की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, गलत। यह सरदार पटेल की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो कथन एक और दो सही, option number A. Next question है, अल अक्सा मस्जिद, गोलन हाइट्स और बल्फोर घोषणा पत्र हाल ही में खबरों में रहे हैं। निम्नलिखित में से ये किससे संबंधित हैं? तो ये संबंधित है इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में Sammakka Sarakka central tribal university नामक एक आदिवासी विश्वविद्यालय को मंजूरी दी है। यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद मुइजू ने मालदीव के राष्ट्रपति का चुनाव जीत लिया है। उन्होंने किस वर्तमान राष्ट्रपति को हराया है? सही उत्तर option number B, Ibrahim Mohamed Solih को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्स जी वायरलेस संचार के लिए छठी पीढ़ी के तकनीक के भविष्य के तकनीकी मानक के लिए पदनाम है। नोकिया ने निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में भविष्य की दूरसंचार तकनीकों का नेतृत्व करने के लिए सिक्स जी लैब का उद्घाटन किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हानि एवं क्षति कोष का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन के गंभीर प्रभावों के प्रति अत्यधिक संवेदनशील देशों को वित्तीय सहायता प्रदान करना है। हानि एवं क्षति कोष की स्थापना कहाँ की गई थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, मिस्र के शर्म अल शेख में कोप सत्ताईस के दौरान दो हज़ार बाईस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
बिहार के शशि भूषण ने पंद्रह सौ मीटर दौड़ में रजत पदक जीता, सही है। यह राष्ट्रीय खेलों में बिहार का दूसरा रजत पदक है, सही है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो कथन एक और दो दोनों सही, option number C. Next question है, पैरा एशियाई खेल दो हज़ार तेईस में भारत ने निम्नलिखित में से कुल कितने पदक जीतकर ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है? तो भारत ने जीता था एक सौ ग्यारह पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, champions of the earth award दो हज़ार तेईस संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान है, इसकी घोषणा किसके द्वारा की जाती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस जियो ने हाल ही में भारत की पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबिट इंटरनेट सेवा का प्रदर्शन किया है। गीगाबिट इंटरनेट सेवा कितने गीगाबिट तक डेटा संचारित कर सकती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, एक सौ एम बी पी एस, एक हजार M B P S. Next question है, बस्तर के दीनानाथ राजपूत ने रोहिणी नैयर पुरस्कार जीता है। यह पुरस्कार निम्नलिखित में से किस कार्य के लिए दिया जाता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक, ग्रामीण विकास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने महेंद्र सिंह धोनी के साथ साझेदारी की घोषणा की है और क्रिकेटर को अपना आधिकारिक ब्रांड एम्बेसडर भी नामित किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, भारतीय स्टेट बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी विस्फोट से वायुमंडलीय ओजोन को लगभग एक से पाँच प्रतिशत नुकसान हो सकता है। हुंगा टोंग हुंगा हापाई ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण भी ऐसी घटनाएं देखी गई हैं। यह ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, दक्षिणी प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने गांधीनगर में देश के पहले नैनो डी ए पी संयंत्र का उद्घाटन किया। नैनो डी ए पी संयंत्र मिट्टी को निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व प्रदान करता है? तो यह नाइट्रोजन और फास्फोरस प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा ऑपरेशन सेस निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए शुरू किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, लकड़ी के अवैध व्यापार पर अंकुश लगाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। बिहार की हालिया जाति जनगणना तीन से अधिक चरणों में आयोजित की गई, गलत है, यह दो चरणों में आयोजित की गई थी। अंतिम जाति जनगणना उन्नीस सौ इकतीस में आयोजित की गई थी, सही है। दो हज़ार ग्यारह की जाति जनगणना में जाति आधारित आंकड़े एकत्र नहीं किए गए थे, एकत्र किए गए थे, गलत। इसलिए उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो केवल कथन दो सही, option number C. Next question है, निम्नलिखित विकल्पों में से गलत विकल्प की पहचान करें। बिहार की हालिया जाति जनगणना के अनुसार सामान्य वर्ग की जनसंख्या सोलह प्रतिशत से कम है। सामान्य वर्ग की जनसंख्या सोलह प्रतिशत से कम है, सही है।
अत्यंत पिछड़ा वर्ग की तुलना में अनुसूचित जाति कम है, सही है। अत्यंत पिछड़े वर्ग की तुलना में पिछड़े वर्गों की संख्या अधिक है, गलत। और बौद्ध, जैन, ईसाई और सिख जनसंख्या का प्रतिशत एक प्रतिशत से भी कम है, सही। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में कचरे के बदले नगद योजना शुरू की गई है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धौलपुर करौली बाघ अभ्यारण्य राजस्थान का पांचवा बाघ अभ्यारण्य तथा भारत का तथा भारत का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य है। इस संदर्भ में रिक्त स्थान ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा शुरू की गई परियोजना नमन का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य पूरा करना है? ऑप्शन नंबर डी सही, दिग्गजों और शहीदों के परिजनों का कल्याण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें। सूची एक में चंद्र मिशन का नाम दिया गया है और सूची दो में उससे संबंधित एजेंसी का नाम दिया गया है। तो स्लिम स्लिम जो है यह जाक्सा अर्थात जापान की स्पेस एजेंसी द्वारा शुरू किया गया शुरू किया। Luna twenty five Luna twenty five Roscosmos अर्थात रूस से संबंधित है। कैपेस्टोन कैपेस्टोन संबंधित है नासा से और चांग ई सिक्स संबंधित है C N S C N S A अर्थात चीन से। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण दो हज़ार तेईस में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year दो हज़ार तेईस के प्राप्तकर्ता हैं? सही उत्तर option number A major Radhika Sen. Next question है, एफ I F A अर्थात फीफा शब्द का विस्तारित रूप है जो फुटबॉल क्षेत्र के व्यापक रूप में चर्चा करता है। यह संबंधित है option number B International Federation of Association Football. Next question है, अक्सर समाचारों में आने वाला टुवर्ड्स एक हज़ार स्ट्रेटजी निम्नलिखित में से किस निकाय से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय है भारत के गुरुग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगभग एक दशक के बाद सफेद सांभर हिरण निम्नलिखित में से किस संरक्षित क्षेत्र में पाया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए कावेरी वन्यजीव अभ्यारण्य कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। बांस के पौधे को हरा सोना भी कहा जाता है, सही है। वर्तमान में बांस को ऐसे वृक्ष की श्रेणी में रखा जाता है जिसे काटना या परिवहन करना प्रतिबंधित है, गलत। विश्व बांस दिवस प्रतिवर्ष अठारह सितंबर को मनाया जाता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एक और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवात तेज के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
चक्रवात की उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी में हुई थी, गलत। इस चक्रवात का नाम ईरान ने रखा था, गलत। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो कोई कथन सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भाशय ग्रीवा कैंसर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। गर्भाशय ग्रीवा कैंसर गर्भाशय के निचले भाग में विकसित होता है, सही है। गर्भाशय ग्रीवा कैंसर की रोकथाम के लिए टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया गया है, सही है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो दोनों कथन, ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल दो हज़ार तेईस में सुतीर्था मुखर्जी और आयिका मुखर्जी ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में कांस्य पदक जीता था? सही उत्तर option number C table tennis में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मलेरिया एक मच्छर जनित रोग है जो प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है, सही है। भारत ने मलेरिया उन्मूलन के लिए निक्षय पोषण योजना शुरू की है, गलत है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो केवल ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अभिनेता का हाल ही में निधन हो गया जो अधिकांशतः हैरी पॉटर फिल्मों में एल्बम एल्बस डम्बलडोर का किरदार निभाने के लिए जाने जाते थे? सही उत्तर option number A Michael Gambon. Next question है, संस्कृति मंत्रालय ने विशेष स्वच्छता अभियान तीन पॉइंट जीरो के तहत देश भर में कितने स्थलों की पहचान की है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी चार सौ उनचास स्थलों की पहचान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ने आर्थिक कूटनीति और क्षेत्रीय एकीकरण कौशल के लिए किसे डॉक्टरेट के मानक उपाधि से सम्मानित किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केरल में उद्घाटन किया गया अमेज अट्ठाईस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है पहली थ्री डी मुद्रित इमारत से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आई सी सी द्वारा गिरफ्तारी वारंट जारी करने के बाद पहली बार निम्नलिखित में से किस देश का दौरा किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी किर्गिस्तान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह योजना जिसे ई गवर्नेंस दो हज़ार तेईस गोल्ड के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए पंचायती राज मंत्रालय के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल द्वारा लॉन्च किया गया नया प्रोग्राम डिजी कवच निम्नलिखित में से किस उद्देश्य को पूरा करता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से निपटाने से संबंधित है यह। धन्यवाद।